देखिए, बीजेपी की जीत तो सुनिश्चित पहले से ही थी, क्योंकि जो है जो माननीय विधायकगण जितने भी थे उनकी संख्या बल संख्या बल में ही ज़्यादा थे। और रही बात सपा के विधायकगणों की, तो उन्होंने बीजेपी में अपना भविष्य देखा होगा।
सबसे पहली बात तो ये है कि भाजपा की कार्यशैली जो है बहुत ही अच्छी है, वो हिसाब से चलती है सब, और वो दूर दूर की देख कर बात करते हैं, दूर की देख कर सब चालें चलते हैं। अच्छा, तीसरी बात ये, मोदी की गारंटी जो आजकल चल रही है वो हर जगह भाजपा में मोदी गारंटी चल रही है। भाजपा में सबका जो भविष्य है वो उज्जवल है।
पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष द्वारा चुनाव में भाग लेने से पहले सभी विधायकों की जो मतदाता थे उनकी बैठक लेनी चाहिए और नाम भी सर्वसम्मति से तय करने चाहिए, जो नहीं किया गया। समाजवादी पार्टी ने की नीतियों से बेपटरी समाजवादी पार्टी उतर रही है, इसलिए लोगों ने क्रॉस वोटिंग की।
देखिए, कोई भी संगठन हो वो सबकी राय से चलता है। अगर कोई व्यक्ति एकाधिकार दिखाता है तो सपा की ही बात नहीं है, हर संगठन टूट जाता है। वर्तमान में विधायकों की अनदेखी की गई समाजवादी, वो किसी मतलब किसी और प्रत्याशी को चाह रहे थे, वो थोप दिया कोई और प्रत्याशी। और दूसरे ये है कि इस समय लग रहा है कि भाजपा जो है वो चलता हुआ सिक्का है।
देखिए, ये क्या है कि भारतीय जनता पार्टी है, सक्षम पार्टी है और सशक्त पार्टी है, अच्छा वर्क कर रही है और देश हित के लिए कर रही है, समाज सेवा कर रही है। और जो समाजवादी पार्टी थी उनमें मनमुटाव क्यों उत्पन्न हो रहा है, आपसी फूट क्यों उत्पन्न हो रहा है? क्योंकि उनमें आपसी में मेल जोल ही नहीं है। आपसी मेल जोल क्यों नहीं? क्योंकि वो परिवारवाद देखते हैं। परिवारवाद जो जो भी पार्टी देखती है उसमें यही चीजें आती हैं। इसलिए कोई भी पार्टी हो, अगर देश हित में, समाज हित में काम करती है तो उनके लिए सही है। अगर वो परिवारवाद को लेकर चलती है तो पार्टी सक्सेस नहीं हो पाती। इसलिए जो सपा पार्टी है वो परिवारवाद को लेकर चलती है।
राजनीतिक मामला है और जो जनता के प्रतिनिधि है विधायक हो या सांसद हो, तो भी वो लोग भी अपना भविष्य देख रहे हैं। वो देख रहे हैं कि यहाँ कोई ठिकाना नहीं है, सपा में भी भगदड़ मची है, कांग्रेस में भगदड़ मची है। जो यहाँ का सबसे बड़ा दल था या राजनीतिक पार्टी थी कांग्रेस, वो ही अपने विधायक नहीं बचा पा रही या अपने विधायकों को समझा नहीं पा रही है, संतुष्ट नहीं कर पा रही है। तो विधायक भी अपनी जो है जमीन कहीं ना कहीं तलाश रहे हैं और वो देख रहे हैं कि हमारा भविष्य कहाँ सुरक्षित है। इस हिसाब से उन्होंने क्रॉस वोटिंग की है और भारतीय जनता पार्टी विजयी हुई है।
देखिए, सपा उत्तर प्रदेश में विपक्ष की सबसे बड़ी पार्टी है और आगामी लोकसभा चुनाव में सपा के कई नेता जो सत्ता के लालच में आकर के, टिकट के लालच में आकर के भाजपा में जाना चाहते हैं और सत्ताधारी दल भाजपा को खुश करना चाहते हैं, इसलिए उन्होंने उसी लोक लुभावन विचार को लेकर के राज्यसभा चुनाव में क्रॉस वोटिंग की। इसके साथ साथ भाजपा के पूरे सांसदों को जिताया और राजा भैया ने भी भाजपा का समर्थन किया। इससे भाजपा की बढ़त बढ़ी।
देखिए, राज्यसभा का जो चुनाव है वो स्टेट का इलेक्शन है, जिसमें राज्यसभा में विधायकगण वोटिंग करते हैं। तो ये विधायकों के साथ जो भाजपा का दोहरा रवैया है कि उन्होंने इसमें खरीद फरोख्त की है, जैसा कि वो सरकार गिराने में खरीद फरोख्त करते रहते हैं, उसी प्रकार का मामला ये प्रकाश में आ रहा है। क्योंकि विधायक भी अपनी पार्टी में है, अपनी पार्टी से चुन करके गए हैं। अगर उन्हें बगावत करनी है तो पार्टी छोड़कर करते। इसका मतलब जिस प्रकार चोरी से लाभान्वित उन्हें कराया गया है, उसी प्रकार चोरी से उन्होंने क्रॉस वोटिंग भी कर दी है और पार्टियों को इसका पता नहीं चला है। इससे यह साबित होता है कि इन्होंने विधायकों को प्रलोभन दिया है कि आप हमको क्रॉस वोटिंग करिए, हम जो ये लाभ अभी ताजा दे रहे हैं तो दे ही रहे हैं।
ये अभी फूट और ये टकराव, आपसी विवाद निरंतर चलता रहेगा। ये मार्च की दस तारीख आने दीजिए, अधिसूचना लगने दीजिए, कहीं कोई विवाद नहीं है। गठबंधन ही आगे बहुत अच्छी तरह से सरकार बनाने जा रहा है।
देखिए, जहाँ तक सपा या कांग्रेस या अन्य पार्टियों का प्रश्न है, हर पार्टियों में दरकन का दौर चल रहा है। तो जहाँ भी कहीं कोई गुंजाइश होती है, ये एक फ्लो है पूरे देश में। और इसके लिए तो मैं यही कहूँगा कि एक पुरानी कहावत है कि हम तो दरिया हैं। जहाँ तक भारतीय जनता पार्टी का प्रचंड प्रहार है, प्रवाह है कि हम तो दरिया हैं, हमें अपना हुनर मालूम है, जिस जगह भी चल पड़ेंगे रास्ता बन जाएगा। तो हर आदमी उस रास्ते को आत्मसात कर रहा है जिसमें उनका भविष्य और देश का भविष्य सुरक्षित है। तो दरकन मात्र सपा ही नहीं, हर जगह दरकन नजर आ रही, पूरे देश में दरकन दिखाई पड़ रही है।
जब साइकिल पंचर हो गई है तो पंचर जहाँ हो जाती है तो लोग फूल पे भागते हैं। इसलिए कमल की फूल खिलेगी। चौबीस की लहर है। मोदी थे, मोदी हैं, मोदी ही रहेंगे। दो हज़ार चौबीस क्या दो हज़ार पैंतीस तक भी कोई उन्होंने उनको नहीं हिला सकता।
बीजेपी के नेता, ये जो सपा के विधायक ने बीजेपी का दामन थामा है, तो इस पे हम क्या कहेंगे? उनको जो करना था वो कर लिए हैं, उनको तो यही करना था। लेकिन वो जो किए हैं अच्छा किए हैं, लेकिन ये अखिलेश यादव के और समाजवादी पार्टी की अग्नि परीक्षा थी और उसमें वो पास भी हो गए हैं। जो जिनको जो बेईमान थे वो चले गए हैं, नहीं तो सामने लोकसभा का चुनाव हो, उसमें ये क्या क्या करते कौन जानता है।
आपने कहावत सुनी होगी, जब कोई चीज़ डिफरेंट होता है, मतलब जब जिस तरफ बहाव होता है उधर लोग भागते हैं, तो वो पैटर्न सेम अडॉप्ट इस साल चुनाव में भी लगता है होगा। भारतीय जनता पार्टी की कार्यविधियां इतनी अच्छी हैं कि लोग भाजपा की तरफ इन्वॉल्व हो रहे हैं। और व्यक्तिगत अगर हम बात करें जन समूह की, वो तो छोड़ दो, अब तो विधायक, M L A and M Ps all they सभी लोग वहां इन्वॉल्व होने जा रहे हैं और सब भाजपा की शरण में आ जाएंगे जैसा लग रहा है अभी।
समाजवादी पार्टी के नेता भाग रहे हैं, मोदी जी की लहर है, इसलिए मोदी जी की इस साल जीत होगी और बहुत अच्छे वोट से मोदी जी जीतेंगे।
दो हज़ार चौबीस में चुनाव ये भाजपा सरकार जीतेगी, कमल का बटन दबेगा और हमारे पी एम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की कमल का फूल खिलेगा और बटन दबेगा, इनकी जीत होगी। और अखिलेश यादव अखिलेश यादव हार रहे हैं, ये पीछे भाग रहे हैं, ये ये वोट भी नहीं पाएंगे, कमल ये ये बेदखल हो रहे हैं, अब इनकी कोई जीत नहीं है, ये हारी हारी रहेगी।
ऐसा है, माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी की नीतियों को देखते हुए और जो भव्य राम मंदिर का निर्माण हुआ है इसको देखते हुए पूरे भारत का माहौल बदला है। समाजवादी पार्टी हो चाहे अन्य कोई दल हो चाहे कांग्रेस हो, सारे दलों के अंदर आपस में फूट पड़ी हुई है। कोई ये सेट नहीं कर पा रहा है कि हमें कहाँ काम करना है। और मोदी जी की नीतियों से प्रभावित होकर उन्होंने समाजवादी पार्टी के विधायकों ने भी क्रॉस वोटिंग करने का काम किया।
प्रधान यशस्वी प्रधानमंत्री के नीतियों को देख के उनसे प्रभावित होकर लोग अपने आप को अच्छा दिखाने के लिए हमारी पार्टी में सहयोग कर रहे हैं। उसमें आने ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ रहे हैं।
क्या कहना चाहेंगे जो जीत दर्ज हुई है अभी हाल ही में ही?
हम लोग बहुत खुश हैं और उसका विकास करेंगे और हम जो पार्टी में हमारे आए हैं उनका भी सहयोग रहेगा विकास करने में।
सभी को बहुत बहुत बधाई जो राज्यसभा में बहुत बहुमत के साथ पार्टी जीती है। इसमें माननीय प्रधानमंत्री जी और योगी जी की नीतियाँ, इनके काम करने के तरीकों से प्रभावित होकर जो लोग पार्टी में आ रहे हैं इधर उधर से तोड़ के, वो सब कहीं ना कहीं उनके अंदर कुछ छुपा था, दर्द छुपा था जो कह नहीं पा रहे थे दूसरी पार्टियों में रह के। जैसे राम मंदिर का मुद्दा हुआ, हर हिंदू जिसके अंदर जरा भी हिंदूवाद और राष्ट्रवाद है वो बहुत खुश था।
विपक्षी पार्टियों में रह के खुलकर नहीं बोल पा रहे थे, इसके कारण वो पार्टी में आए, उनको अंदर से खुशी हुई, खुश हैं और माननीय प्रधानमंत्री जी योगी जी की नीतियों से खुश होकर पार्टी में शामिल हुए, उन्होंने समर्थन किया। इसके लिए हम सभी का बहुत बहुत आभार व्यक्त करते हैं।
मेरे भाई दीपक जी ने आप आप सभी को बताया। मुख्य उद्देश्य लोगों का यही है कि उनको सुख शांति से उनके जो दैनिक कार्य हैं वो पूर्ण होने चाहिए, व्यापार में उनको कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो जो हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र दामोदर दास मोदी जी हैं, उनकी नीतियों से सभी प्रभावित हैं और सभी चाहते हैं कि अगली बार फिर भी मोदी जी प्रधानमंत्री बनकर आएँ और देश को विकास की राह पर आगे लेते चलें।
जनता की राय ये है कि यहाँ की जब सब जनता बीजेपी वोट देगी। हमारे यहाँ से राजेश विधायक है, बढ़िया काम कर रहे हैं और मोदी योगी बढ़िया काम कर रहे हैं, यहाँ तो बीजेपी जीतेगी।
राज्यसभा चुनाव जो उच्च सदन है, एक तरह से हम देखें तो इस देश में ये निरर्थक है। हकीकत ये है कि उच्च सदन की कोई उपयोगिता नहीं है और इसमें जो एम एल ए हिस्सा लेते हैं ये अपना हित साध कर वोटिंग कर रहे हैं, जो कि सरासर अनुचित है। जो एम एल ए जिस पार्टी से प्रतिबद्ध है उसको बिना विप के उसी पार्टी के फेवर में वोटिंग करनी चाहिए। आज जो ये कल राज्यसभा चुनाव हुआ, इसमें सपा के जो भी एम एल ए क्रॉस voting कर बीजेपी के कैंडिडेट को जिता रहे हैं वो अनुचित है और आने वाला समय जनता जवाब देगी।
सपा और बीजेपी जमीन आसमान का अंतर आ गया है। कांग्रेस को भी छोड़ दीजिए आप, जो अपने बाप का नहीं हुआ वो देश का क्या होगा। इनके विधायक इनके विधायक तो आज से दो दिन पीछे देख क्या देखिए, सात विधायक इनमें आए बीजेपी के। बीजेपी भी काम करा रही है। जो अपनी पार्टी का नेता उसे भाषण देना नहीं आता है, उस पर यह कहना नहीं आता है कि गाय के गोबर में से क्या निकलता है क्या नहीं निकलता है। आलू के आलू की मशीन बना के लेके आ रहे हैं महाराज, एक तरफ से आलू निकलेगा, एक तरफ से सोना डाल निकलेगा। ये कहाँ के नेता है? ये घर की अपने घर को ही नहीं संभाल सकते तो देश को क्या संभालेंगे।
सपा में एकता ही कहाँ है जो फूट पड़ी। सपा में पहले से फूट है, सारे सपा के लोग भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन करना चाहते हैं। नरेंद्र मोदी की नीतियों से प्रभावित होकर के पूरा देश राम हो चुका है। सभी लोग भाजपा के पक्ष में माहौल बना करके भाजपा को फिर पुनः दो हजार चौबीस में सरकार बनाने के प्रयास कर रहे हैं।
Sapa में तो कोई फूट है ही नहीं। हाँ, सपा में कोई फूट नहीं है, बल्कि भारतीय जनता पार्टी ने ई डी का धन का दुरुपयोग करके उसने लोकतंत्र को तार तार करने का प्रयास किया है और उसने दलों को तोड़ने का काम किया है। और जो हमारी विचारधारा के लोग थे वो सभी लोग हमारे साथ थे और जो लोग हमारे साथ चले गए वो हमारी विचारधारा उनसे मेल नहीं खाती थी और वो लालच में फंस के चले गए।
नहीं, ऐसा कोई फूट नहीं है। ये तो भाजपा जो है ऐसे संघवादी लोग प्रोपेगेंडा फैला रहे हैं कि फूट है। फूट जो अगर कोई कर रहा है तो आदरणीय अखिलेश यादव जी राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने उनके ऊपर कार्रवाई करने की पहल की है और करेंगे भी। और ऐसी कोई फूट नहीं है, हम लोग एकजुट हैं। इस बार पी डी ए का वोट जन समर्थन बहुत बहुत ही तगड़ा रहेगा और इस बार हम कहीं ना कहीं चालीस से पचास सीट लोकसभा में उत्तर प्रदेश से जीत के जाएंगे।
फूट कहाँ है? फूट कुछ नहीं है। ये लोग जो हथकंडा अपनाए हैं, एक डरावना लालच दे करके, सबके लुभावना दे करके इधर उधर कर रहे हैं। फूट नहीं है, बल्कि ये लोग दबाव बना रहे हैं, दबाव बना करके आपस में इधर उधर कर रहे हैं।
RajyaSabha चुनाव को लेकर सपा में कोई फूट नहीं है। दरअसल जो लोग सपा के पक्ष में नहीं है वो सपा के कभी थे ही नहीं। वो लोग स्वार्थ की राजनीति करते हैं और वो लोग जो है पी डी ए पिछड़ा दलित अल्पसंख्यक का वोट लेकर और उन्हीं का जो है उनके जब हक की बात जब नेता हमारे करने लगे तब वो अंदर से विरोध करने लगे और RajyaSabha में जो है जाहिर हो गया।
ये फूट नहीं है, दरअसल ये लोग पी डी ए विरोधी हैं और ये तीस करोड़ के लालची हैं। इन्होंने पी डी ए पिछड़ा दलित अल्पसंख्यक जो भी कला वोट पाए हैं उसका ये लोग छलावा किए हैं।
फूट कहाँ सपा में? फूट नहीं है। ये लोग साहस नहीं उनके पास है, तो डर की वजह से लोग टूट जाते हैं। सपा में कोई न टूट है न कोई फूट है। पी डी ए का जो नारा है माननीय अखिलेश भैया का, उस सब सपा बहुत ही मजबूती से आगे बढ़ रही है।
समाजवादी पार्टी में जहां पर स्वामी प्रसाद मौर्य और उसमें तमाम नेतागण जो है चाहते थे जो है कि RajyaSabha में वही लोगों को भेजा जाए जिससे जो जीत के आए हैं कि उसमें पिछड़ा वर्ग, सामान्य और बैकवर्ड अल्पसंख्यक के लिए भेजने की बात हो रही थी। उसमें समाजवादी पार्टी के मुखिया ने ऐसा ना करके जो है तमाम लोग जो है टूट के चले गए, व्हिप का उल्लंघन किए, बी जे पी को क्रॉस वोटिंग किए, कुछ लोग जो है इसमें शामिल नहीं हुए, इनडायरेक्ट जो है सपोर्ट किए जो है बी जे पी को जो है, इसलिए उनके प्रत्याशी चुनाव जीत गए।
RajyaSabha में सपा के अंदर इसलिए फूट पड़ी कि सपा के अंदर सब सब सभी सम्मानित विधायक जनप्रतिनिधि सब जानते हैं कि सपा बिल्कुल एकदम खोखली हो चुकी है, उसके अंदर कोई दम नहीं है। इसलिए सब राज्यसभा की वोटिंग के लिए सम्मानित सभी सपा के विधायक जो हैं भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में वोट किया। उनका वोट बहुमूल्य है और वो सराहनीय बधाई के पात्र है।
सत्ता बीजेपी की है, ईडी सीबीआई सब उनके हाथ में है। किसी को कोई डर लगा हुआ, किसी को जेल जाने का डर, किसी को सुरक्षा का डर, किसी का पति छुड़वाने का, किसी को मंत्री बनने का शौक होगा, तभी तो सब जा रहे हैं पार्टी छोड़ के। और वो लोग जिस सिंबल पे चुनाव लड़े उनको उस जगह से जिताया गया, गरीबों ने उनको, दलितों ने, कार्यकर्ताओं ने कितनी मेहनत करके उनको जिताया, वो लोग एक मिनट में पार्टी छोड़ के चले गए।